आज हम अपनी न्यू डिश बनाने जा रहे हैं जिसका नाम है पनीर Makhna biryani. तो उसके लिए सबसे पहले हमें चाहिए पनीर। ये मैंने शैलो फ्राई कर लिए हैं, तो आप भी कर सकते हैं शैलो फ्राई। उसके बाद हमें चाहिए लहसुन अदरक का पेस्ट, मिर्ची, धनिया और ये लंबा कटा हुआ अलग से मिर्ची और अनियन दो मीडियम कटे हुए। उसके बाद हमें चाहिए काजू का पेस्ट, जो मैंने थोड़ा सा दूध डाल के इसमें छः सात काजू मिक्स किए हैं और पीस लेना। और ये मैंने सैफरॉन ली है, उसके अंदर थोड़ा सा मिल्क डाल के मैंने रख दिया है क्योंकि ये हमें लगेगा बिरयानी में। उसके बाद आपको चाहिए दो टमाटर की टमाटो प्योरी, जो उबाल कर छील के आपको बनाना है, मिक्सी में पीस देना है। उसके बाद आपको चाहिए बिरयानी के चावल, वो है बासमती राइस। ये मैंने एक कटोरी ली है ये वाली। आ, उसके लिए बिरयानी का पानी मैंने उबालने रख दिया है। हमें बिरयानी का पानी उबालना है, ऐसा मैंने रख दिया है ऑलरेडी। उसके अंदर हम ये खड़े मसाले डालेंगे, star spice, दालचीनी और दो तीन काली मिर्ची और लौंग और तेज़पत्ता, ये हम सब डालेंगे। और नेक्स्ट बाजू हम तैयार करेंगे अपनी सब्ज़ी बनाना पनीर की बिरयानी के लिए। तो उसके लिए मैंने तेल ऑलरेडी गर्म करने रख दिया है। तो सबसे पहले हम इसमें अपने अनियन डालेंगे और इसको हम थोड़ा लाल होने तक पकाएंगे। गाइस, हमारा पानी भी बिरयानी को उबल चुका है, तो हम इसमें सबसे पहले डालेंगे एक चम्मच देसी घी। इसके बाद ये जो बासमती राइस है मैंने भिगा के रखा था एक से आधे से एक घंटा तक, तो आप आधा घंटा भिगा के भी बना सकते हैं। तो ये पूरा जाएगा इसके अंदर। और ये जो हमारे खड़े मसाले हैं ये भी हम डाल देंगे। और हमें डालना है इसके अंदर नमक। नमक आपको एक बड़ा चम्मच भर के डालना है। फिर हम इसको मिक्स देंगे और इसको ढककर बॉईल होएंगे। फास्ट गैस पे आपको बॉईल करना है इसको। हमारा जो प्याज है वो ब्राउन हो गया है। फिर हम इसमें नेक्स्ट इंग्रेडिएंट डालेंगे, वो है हमारी मिर्ची और हमारा लहसुन अदरक का पेस्ट डालना है हमको। इसको थोड़ा मीडियम आंच पे कर लेंगे। फिर हम अब इसमें सूखे मसाले डालेंगे हमारे।
इसके अंदर डालेंगे हम three four one fourth spoon ये हल्दी। इसके बाद हम इसमें डालेंगे सूखा धनिया दो चम्मच। और इसमें डालेंगे हम रेड चिली हमारी, वो है एक बड़ा चम्मच, ये वाला एक चम्मच आपको डालना है भर कर, ठीक है। अभी इसको स्टर देंगे। फिर ये मसाले पक चुके हैं, फिर हम इसके अंदर अपना टमाटर प्योरी डाल देंगे और इसको हम ढक के रख देंगे पाँच मिनट, चार से पाँच मिनट तक, जब तक ये पक जाए टमाटर। तो हम इसको ढक के रख देंगे तो जब तक हमारे चावल भी रेडी हो रहे हैं। मैं आपको दिखाऊंगी स्टेटस फाइव मिनट्स बाद। गाइज़ हमारे जो चावल हैं वो पक चुके हैं। आपको सिर्फ इसको अस्सी परसेंट पकाना है, जो ऐसे ही छूते दो भाग में हो जाए। तो अब हम इसका पानी निकाल लेंगे। गाइज़ हमने अपने चावल छान लिए हैं। आपको ऐसे ही इसको रखना है और ठंडा करने के लिए, जब तक ये ठंडे, क्योंकि ये ना तो चिपकने लगेंगे अगर हम इसको वापस उसी गर्म बर्तन में डाल देंगे। तो आपको ऐसे ही रखना है या प्लेट पे भी आप ठंडा करने रख सकते हैं। तो इसको ठंडा होने देते हैं और हम अपनी सब्ज़ी पे जाते हैं। सब्ज़ी हमारी देखिए इसमें ऑयल निकल चुका है। अब हम इसमें नेक्स्ट इंग्रेडिएंट डालेंगे, वो है हमारा सॉल्ट। सॉल्ट आपको अपने हिसाब से डालना है। इसके बाद हम इसको स्टर देंगे। फिर हमारे जो पनीर है वो आपको डाल देना है इसमें, इसको स्टर देना है। कौन करेगा? अभी हम इसमें अपना काजू पेस्ट डाल देंगे। इसमें थोड़ा और लगा, इसमें आप थोड़ा पानी मिक्स करके थोड़ा पानी मिक्स करके पूरा हिला के पूरा डाल दीजिए इसके अंदर। अब हम इसके अंदर डालेंगे हमारा बटर। अब हम इसमें अपना बटर डाल देंगे, आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। मैंने इसमें इतना बटर डाला है। अब इसको थोड़ा पिघलने देंगे हम।
इसको ढक के हम रख सकते हैं एक मिनट के लिए, जब तक ये बटर पिघल जाए। गाइस, हमारा मक्खन एकदम प्रॉपर गल चुका है इसके अंदर, आप देख सकते हैं। ये भाजी एकदम तैयार है। आप इसको रोटी के साथ भी खा सकते हैं, नान के साथ, रोटी के साथ। तो ये हमारा पनीर मखना तैयार है। अगर आप चाहें तो इसमें शिमला मिर्च भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने कुछ भी नहीं डाला है इसमें। अब मैं क्या करूँगी, इसमें ये जो हमारा राइस है इसमें से मैंने सारे गरम मसाले निकाल लिए हैं। अब हम इस ये जो राइस है इसके ऊपर हम डालेंगे। हाँ, ये देखिए, ये पूरा राइस एकदम अच्छे से फैल चुका है। आप चाहें तो दो लेयर भी बना सकते हैं अगर ज़्यादा जन है तो। गरम मसाले मैं निकाल देती हूँ। अब हम इसमें हमारी ये जो मिर्ची मैंने आपको बताई थी लंबी लंबी, वो आपको रखना है, और हमारा धनिया डालना है आपको। स्लो पे ही रखना है आपको गैस। इसके बाद जो हमने सैफरन का बनाया था वो आपको इसके अंदर डाल देना है। गाइस, हम इसमें तड़का लगाएंगे देसी घी का। आपको एक बड़ा चम्मच देसी घी डालना है। घी पूरा पिघल चुका है। अब हम इसको गरम गरम हमारा जो बिरयानी है उसके ऊपर डाल देंगे और इसको हमें स्लो पे ढक कर रखना है पाँच से सात मिनट तक। स्लो गैस पे पाँच से सात मिनट तक आपको ढक के रखना। गाइस, फाइव मिनट्स हो चुका है, मैं गैस बंद कर रही हूँ और हम इसको थोड़ा सेट होने के लिए टू थ्री मिनट तक ठंडा होने देंगे। दो तीन मिनट बाद ही हम इसको खोलेंगे। गाइस, हमारा टू थ्री मिनट्स हो चुके हैं। अब हम बिरयानी देखेंगे हमारी कैसी बनी है पनीर। ये देखिए, पूरी अच्छी तरह से भप गई है। अब हम इसको सर्व करके बताएंगे। आप डायरेक्ट नीचे से लीजिए, वो भी साइड से, बीच में से कभी नहीं लेना। ये देखिए, हमारी बिरयानी और पनीर के टुकड़े दिख रहे हैं और कलर के साथ कलर चावल आ रहे हैं। ये तैयार है हमारी स्वादिष्ट Paneer Birayani. आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिए आपके घर पर, बहुत ही इजी रेसिपी है। और प्लीज़ सब्सक्राइब my channel अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो। Thank you guys for watching. Have a nice day. Happy belly.